जिला palwal में डीएपी यूरिया की खाद की कोई कमी नहीं है। डॉक्टर पवन कुमार शर्मा, उपनिदेशक कृषि एवं किसान कल्याण विभाग palwal ने बताया कि palwal जिले में अभी तक दस हज़ार बीस पॉइंट चार मीट्रिक टन डीएपी तथा उनतीस हज़ार चार सौ उनचास पॉइंट सात आठ मीट्रिक टन यूरिया खाद सभी सहकारी व प्राइवेट खाद विक्रेताओं पर उपलब्ध करवाया जा चुका है तथा इसमें बारह सौ नब्बे पॉइंट नौ मीट्रिक टन डीएपी तथा नौ हज़ार दस पॉइंट दो दो मीट्रिक टन यूरिया सभी खाद विक्रेता व हैफेड के बिक्री केंद्रों पर भरपूर मात्रा में किसानों के लिए खाद उपलब्ध है। डॉक्टर पवन शर्मा ने बताया कि जिला palwal में किसानों के लिए यूरिया की कोई कमी नहीं रहेगी। पिछले दो दिनों में इफ्को यूरिया 2600 मीट्रिक टन, कृभको यूरिया इकतीस सौ चौरानवे मीट्रिक टन यूरिया का रेक जिला palwal में लग चुका है। वह सभी सहकारी व गैर सरकारी खाद विक्रेताओं पर उचित मात्रा में उपलब्ध है। विभाग द्वारा सभी खाद विक्रेताओं को निर्देश दिए गए हैं कि कोई भी खाद विक्रेता किसानों को यूरिया व डीएपी के साथ नैनो यूरिया व अन्य सामग्री लगाकर बिक्री नहीं करेगा, क्योंकि खाद के साथ साथ अन्य कृषि उत्पाद लगाकर देना खाद अधिनियम उन्नीस सौ पचासी के तहत गैर कानूनी है। यदि कोई खाद विक्रेता खाद के साथ नैनो यूरिया व अन्य कृषि सामग्री लगाकर बिक्री करता हुआ पाया जाता है तो उसके खिलाफ आवश्यक कार्यवाही अमल में लाई जाएगी। उपनिदेशक ने किसानों से भी अपील की है कि सभी किसान भाई धैर्य से काम रखें, अपनी आवश्यकता अनुसार ही खाद लें ताकि जरूरतमंद सभी किसानों को खाद मिल सके। यदि खाद विक्रेता यूरिया डीएपी के अलावा नैनो यूरिया व अन्य कोई उत्पाद किसानों को लगाकर देता है तो वह उसकी शिकायत कृषि विभाग palwal के कार्यालय में कर सकते हैं।